आज की समय में पेरिंस को लव मारेज के लिए मनाना काफी गटन हो जाता है बाद जब लव मारेज के आती है तो ये बड़ा मुद्दा सा बन जाता है पेरिंस का अगसरी मानना होता है कि अगर बच्चे लव मारेज करते हैं तो उनकी शादी जादा दन टिकती नहीं आज हम आपको कुछ ऐसी टिप्स देने वाले हैं जिसकी मदद से आप अपने पेरिंस को लव मारे जीडे मना सकेंगे सबसे पहले तो अपने पेरिंस के साथ ओपन हो हम सभी अपने पेरिंस से काफी प्यार करते हैं लेकिन कई बार उनसे खुलकर बात दें नहीं कर पाते हैं हमारी परिवारों में अक्सर पेरिंस और हमारे बीच एक बाउंडरी होती है जिस वज़े से हमारा अपने पेरिंस से मुद्धों पर बात करना कठिन हो जाता है अपने मन की बात रखें, जब आप अपने पेरिंस के साथ ओपन हो जाएं तो इसके बाद आप उनके सामने अपने मन की बात को रखें, उन्हें बताएं कि आपको अपने पसंद की इंसान से शादी करनी है, ध्यान में रखें कि जवाब उनसे बात कर रहे हूं तो उस समय मुटिस करें कि आपके मादा पिता में से कौन है जो आपकी बातों को समझ रहे हैं और अपको support कर सकते हैं अगर दूनूहीं आपकी बाद से सहमध है तो यह काफि अच्छी बात है अगर सुर्फ एक आपके बात से सहमध है तो उन्हें अ खरोसत दिलाना होगा और अपने पेरेंस से अपने पार्टनर को मिलवाना भी होगा। इसके बार अपने रिलेटिव से मदद ले। कई बार आपके लव मानेज के निर्ने को आपकी रिलेटिव या फिर कही रिष्चिदार सपोर्ट करते हैं। आप उन लोग उसे मदद ले सकते हैं जिनें आपके पेरेंस काफी जादा मानते हैं। कई बार ये लोग आपकी मदद करने में फाइदेवन साबच होते हैं। इसके बार अपने पार्टनर को पेरेंस से मिलवाएं। इस प्रॉसेस का सबसे ज़रूरी काम है अपने पेरिंस और अपने पार्टनर को मिलवाना ध्यान में रखेंगी जवाब अपने पार्टनर को घरवालों से मिलाएं तो उसे उनके बारे में सारी जानकारी पहले से देने इससे उन्हीं पता चल जाएगा कि किस से किस तरह से बात करनी है